देखिए, स्पष्ट कर दूं कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ने अपने पुत्र, जो कि योग्य पुत्र हैं, उनको राजनीति में लाकर यह उन्होंने साबित किया कि हमारा जो पुत्र है चिराग पासवान, वो योग्य पुत्र है। और इनका, उनका जो एक बोलने का तरीका है, सदन में जाने के बाद उन्होंने जैसी तैयारी करके जाते हैं, इसकी चर्चा देश के प्रधानमंत्री जी ने भी किया। और आज एक तस्वीर सामने आई है, जो स्पीकर हैं, अध्यक्ष हैं लोकसभा के ओम बिरला जी, उनके समक्ष अपने पुत्र को मुस्कान, जो नाबालिग है, पॉलिटिकल नाबालिग है, जिसके दूध के दांत अभी ठीक से टूटे नहीं हैं, उनको उन्होंने ओम बिरला जी के समक्ष रखकर एक तस्वीर वायरल की है, लोगों को दिखाया है, जिसको जानकारी भी नहीं है राजनीति का, एक अक्षर जानता है वो बच्चा। मैं तो उसको बच्चे कहूंगा ना भाई। तो सोचना Prince Raj जी को है, चूंकि पशुपति कुमार गद्दार चाचा जी ने जिस तरीके से अपने पुत्र भतीजा Chirag Paswan जी के उन्होंने पीठ में जो खंजर घोपा, यह खंजर पशुपति कुमार पारस तलवार कुल्हाड़ी के रूप में बहुत बड़ा खंजर को तैयार कर Prince Raj जी के पीठ में घोपने का उन्होंने तैयारी कर लिया है। Prince Raj जी को समझना होगा कि हमारे चाचा ने जिस तरीके से हमारे बड़े भाई Chirag Paswan जी के पीठ में खंजर घोपा, उसी तरीके से हमारे पीठ में हमारे चाचा ने एक बहुत बड़ा तलवार, भाला, कुल्हाड़ी घोपने की तैयारी कर रहे हैं। दूसरी चीज कि पशुपति कुमार पारस कहते हैं कि Chirag Paswan जी उत्तराधिकारी राजनीति में नहीं हो सकते हैं, तो एक पिता का पुत्र ही असली वारिस होता है, चाहे वो राजनीति हो, चाहे वो किसी भी तरीके का चीज हो। क्या पशुपति कुमार पारस जी, तो फिर आपने अपने पुत्र मुस्कान जी को क्यों ले गए ओम बिरला जी के पास? यह Bihar की आवाम, देश की आवाम आपसे पूछती है, आपको जवाब देना ही होगा। आप Prince Raj जी अभी भी समझ जाइए अपने गद्दार चाचा को, नहीं तो बाद में जब आपको पता चलेगा तो आंख से आंसू नहीं, आंख से खून के गोला चुएंगे, खून के गोला चुएंगे।
महाभारत और रामायण में उनको फ़र्क नहीं पता है, ऐसा जो तस्वीर सामने वायरल हो रही है। कहते हैं कि राम लक्ष्मण की जोड़ी, तीनों भाई की जोड़ी महाभारत जैसी है। फ़र्क कितना है महाभारत रामायण में जो समझते हैं वो।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी से मेरा आग्रह है कि मोदी जी, आपने जिस व्यक्ति को कैबिनेट मंत्री में जगह दिया है, उस व्यक्ति को न रामायण की जानकारी है, न महाभारत की जानकारी है। उस व्यक्ति को आपने मंत्रिमंडल में शामिल किया। एक टोकरी में एक अगर आम सड़ा हो जाता है ना, वो पूरे आम को सड़ा देता है। तो उस कैबिनेट में ये एक सड़े हुए आम हैं, वो पूरे मोदी कैबिनेट को बदनाम कर रहे हैं। इससे बदनामी जो है, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को उन्होंने बदनाम किया, कैबिनेट को बदनाम किया। अरे भाई, जिस व्यक्ति को जानकारी नहीं है रामायण और महाभारत का, इतिहास की जानकारी नहीं है, वह व्यक्ति अपने आप को कैबिनेट मिनिस्टर बताता है कि मैं कैबिनेट मंत्री हूं। किस बात की कैबिनेट मंत्री भाई? आपको जानकारी है? इतिहास भूगोल की जानकारी है? अरे जल्द जाके पढ़िए, इस्तीफा दीजिए। मोदी जी से मेरा आग्रह है कि इस टाइप के सड़े हुए आम को अविलंब अपने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिलवा में, नहीं तो बहुत बुरा हाल हो जाएगा।